जब हम आवले का बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में बालों का ही खियाल आता है कि यह हमारे बालों को बहुत फायदा पहुंच जाता है लेकिन बालों के अलावा यह हमें बहुत से चीजों में लाव पहुंच जाती है आयरवेद के नजरिये से देखा जाए तो और यह बहुत से दवाईयों में परियोग की जाती है आज हम आउले के बारे में बात करेंगे मेरा नाम है अनीता और आए आज के इस टॉपिक को सुरू करते हैं तो आए आउले के पहले खायदे के बारे में बात करते हैं जो शरीर को स्वस्थ बनाता है विटामिन C से का आउला हर मौसम में लगभग पाई जाती है यह हमारे आखो बालो और त्वचा के लिए तो पाइदेमन हैं ही साथ ही सरीर को स्वस्थ बनाए रखने में भी मदद करता है दूसरा है मदुमे में लाग मदुमे के रोगी अगर सहत के साथ आउले के रस को प्रती दिन सेव के अनेकों फाइदे हैं उसी में से एक फाइदा यह भी है कि यह आपको एसिरिटी की समस्या को काफी राहत दिलाती है चोथे में हैं बालों के समस्या से निजात बालों को काला घाना चमकदार बनाने के लिए भी आउला मदद करता है इसके लिए हम आउले का रस बालों मे लगा या उसका सेवन कर सकते हैं और इसके वज़स से हम अपने बहुत से तरह की बालों के समस्याओं से निजात पा सकते हैं पाच्वों फाइदा है यह हमारा याद्दास बढ़ाता है आवले का सेवन करने पर हमारा याद्दास बढ़ता है इसके लिए हम आवले के रस या इसका मुडब्बा बनाकर या इससे किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं और अपने याद्दास को मजबूत बना सकते हैं और आइरन, कर्भो हाइट्रेट, फाइबर पाये जाते हैं जो हमारे सरीर को बहुत लाप पहुचाती है और बहुत सी बिमारियों से दूर रखती है ये थी आउले के फाइदे जो हमारे लिए बहुत ही गुनकारी है अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करें आपका एक सेर किसी के लिए बहुत थी फाइदा पहुचा सकती है और आप नए हैं और इस वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले मैं इस तरह के हेल्प वीडियो लेकर आते रहती हूँ इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत है झाल